तो आज के इस लेक्चर में मैं आपके साथ डिस्कस करने वाला हूँ B pharmacy third semester physical pharmaceutics में unit number fifth. Unit number fifth आपको दे रखी है pH buffer and isotonic solution की। तो लेक्चर को ध्यान से सुनना, इस यूनिट के आपको दो लेक्चर मिलेंगे। आज आपका फर्स्ट लेक्चर है जिसमें हम कवर करने वाले हैं Sorensen pH scale, pH determination by electrometric and calorimetric method. तो ये आपका फर्स्ट लेक्चर रहेगा। नेक्स्ट जो आपका लेक्चर रहेगा उसमें आपको buffer, buffer equation, buffer capacity and all remaining topic हम कवर करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं लेक्चर को। लेक्चर को ध्यान से सुनना, आपको सारा सब कुछ इसी लेक्चर में याद हो जाएगा।
अगर आपको और लेक्चर देखने हैं तो मैंने प्लेलिस्ट की लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में दे रखी है, और अगर आपको नोट्स डाउनलोड करने हैं पीडीएफ फॉर्मेट में तो आप Telegram से जुड़िए, वहां पर मैंने आपको व्हाट्सएप के बारे में बता रखा है, व्हाट्सएप ग्रुप के बारे में। आप व्हाट्सएप ग्रुप फीचर से जुड़िए और वहां से आप नोट्स को डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलो शुरू करते हैं आज का लेक्चर।
तो चलिए बिल्कुल बेसिक से स्टार्ट करते हैं आज के लेक्चर को। सबसे पहले हम समझेंगे कि पीएच होता क्या है। चलिए मैं आपको ले जाता हूं मेरी ब्लैंक स्क्रीन पे और वहां पे मैं आपको समझाता हूं पीएच को। देखो, पीएच का सिंपल सा मीनिंग होता है पावर ऑफ हाइड्रोजन। क्या बोलेंगे हम? Power of hydrogen. और जहां पर हाइड्रोजन ज्यादा होता है, मतलब जहां पर H प्लस की कंसंट्रेशन ज्यादा होती है, उसे हम बोलते हैं कि ये जो है एसिडिक नेचर का है। पीएच का मतलब समझ में आ गया? पीएच का मतलब होता है पावर ऑफ हाइड्रोजन, और जहां पर जितने ज्यादा हाइड्रोजन उतना ही ज्यादा वो एसिडिक होता है। अगर आपने अरेनियस की थ्योरी पढ़ी होगी तो अरेनियस साइंटिस्ट जो थे उन्होंने अपनी थ्योरी में कहा था कि एसिड वो होता है जो H प्लस दे दे, जो H प्लस देता है वो एसिड होता है। और अरेनियस ने कहा था कि बेस क्या होता है जो OH माइनस दे दे। तो ये थ्योरी दी थी अरेनियस ने कि एसिड जो होता है वो H प्लस देता है और बेस जो होता है वो OH माइनस देता है। अब हमें पढ़ना है पीएच के बारे में। तो पीएच का मतलब क्या होता है? पावर ऑफ हाइड्रोजन। ठीक है, हाइड्रोजन की कितनी पावर है, हाइड्रोजन की कितनी कंसंट्रेशन है। अगर हाइड्रोजन ज्यादा होगा मतलब ये एसिडिक होगा। ठीक है, तो हाइड्रोजन ज्यादा का मतलब क्या हो गया? Acidic nature. तो आप देख सकते हैं यहाँ पर मैंने बता भी रखा है कि पीएच का मतलब होता है पावर ऑफ हाइड्रोजन, और we can say potential of hydrogen. Power बोल सकते हैं, पोटेंशियल बोल सकते हैं। It is given by Sorensen. यहाँ पर एक स्केल आपको दे रखा है पीएच का, और ये स्केल जो है सोरेनसन साइंटिस्ट ने दिया था, that's why it is also known as, यहाँ पर आपको लिखा है that's why it is also known as Sorensen pH scale. वो pH स्केल सोरेनसन ने दिया था तो उसका नाम हो गया सोरेनसन pH स्केल। और ये pH स्केल हमें क्या बताता है, आप सभी को पता होगा। देखो जैसे कि मान लो ये स्केल है, तो आप सभी को पता है कि अगर न्यूट्रल होता है तो वो सात पे होता है, एसिडिक होता है जीरो पे और बेसिक होता है फोर्टीन पे। अब मैं आपसे पूछूं कि थ्री वाला कौन सा होगा, तो थ्री वाला कहाँ से आता है, जीरो के सेवन के बीच में आता है, तो ये कैसा होगा, एसिडिक होगा, क्योंकि जीरो से लेके सिक्स पॉइंट नाइन तक एसिड, देखो मैं आपको बता देता हूँ, आपको पता होगा वैसे, जीरो से लेके सिक्स पॉइंट नाइन तक एसिड, सेवन जो हो गया न्यूट्रल, और सेवन पॉइंट वन से फोर्टीन तक ये हो गया आपका बेस। इस तरह से चलता है, ठीक है। जीरो से लेके सिक्स पॉइंट नाइन तक तो एसिड हो गया और सेवन जो है न्यूट्रल हो गया और सेवन के आगे वाला बेस हो गया। आप देख सकते हैं यहाँ पर, यहाँ पर आप देखिए zero one two three four five six, यहाँ तक सारे एसिडिक चल रहे हैं। ये देखिए सेवन वाला न्यूट्रल हो गया और सेवन के आगे जो है सब अल्कलाइन मतलब बेसिक नेचर के हो गए। ठीक है सर, हमें यहाँ तक क्लियर हो गया कि पीएच का मतलब होता है पावर ऑफ हाइड्रोजन और we can say potential of hydrogen, जहां पर हाइड्रोजन की कंसंट्रेशन से हमें पता लगता है कि एसिडिक सॉल्यूशन है या बेसिक सॉल्यूशन है। ठीक है, और पीएच का फॉर्मूला होता है, अगर मैं पीएच को लिखूं तो पीएच होता है माइनस लॉग एच प्लस, ये आपको याद रखना है। ठीक है, यहाँ पर आपको लिखा भी हुआ है pH equals to minus log H plus. Okay, ये आगे डेरिवेशन होगा बफर कैपेसिटी का, तो वहां पर हमें बहुत काम आने वाला है। देखो यहाँ पे लिखा भी हुआ है concentration of H plus ion is a measure of its acidity और basicity in a aqueous solution. जितना ज्यादा H प्लस उतना ज्यादा एसिडिक, जितना कम H प्लस उतना कम एसिडिक, और वी कैन से वो हो जाता है बेसिक। ओके, तो H प्लस की कंसंट्रेशन डिसाइड करती है आइदर सॉल्यूशन इज एसिडिक और बेसिक। और उसके बाद हमें पता है कि अगर पीएच आया तीन, तो तीन कहां पे आता है, तीन आता है एसिडिक में। जैसे कि मैंने आपको कहा और आप सभी जानते हैं कि जीरो से लेके सिक्स पॉइंट नाइन तक एसिडिक, सेवन न्यूट्रल एंड सेवन पॉइंट वन से लेके फोर्टीन तक बेसिक और वी कैन से अल्कलाइन।
ओके, यहाँ पे आपको बता रखा है कि स्केल कहाँ से कहाँ तक है, 0 से लेके 14 तक है। और एक बात और ध्यान रखना, आपको पूछते हैं हाईली एसिडिक कौन सा, हाईली बेसिक कौन सा, तो आपको तो वैसे पता ही है, फिर भी आप सुन लीजिए कि यहाँ पर जो 0 होता है वो हाईली एसिडिक होता है। जैसे जैसे हम आगे बढ़ते जाते हैं एसिडिटी कम होती जाती है और एक टाइम ऐसा आता है वो न्यूट्रल हो जाता है, और फिर 7.1 के बाद वो बेसिक होना स्टार्ट होता है और सबसे ज्यादा बेसिक होता है 14। ठीक है, ठीक है सर, हमें यहाँ तक क्लियर हो गया कि 0 जो है हाईली एसिडिक है और 14 जो है हाईली बेस है एंड 7 जो है न्यूट्रल है। अगर मैं इधर आऊंगा तो बेसिसिटी कम होगी, अगर मैं इधर आऊंगा तो एसिडिटी कम होगी, एसिडिटी वगैरह मतलब H प्लस की कंसंट्रेशन वगैरह। हाईली एसिडिक होता है 0 पे। चलिए, तो ये pH scale सोरेनसन ने दिया था, that's why it is known as Sorensen pH scale. अब हमें कैसे पता लगेगा कि पीएच क्या है? हमने ये तो बोल दिया कि पीएच अगर इतनी होगी, यहाँ पर आप देखिए पीएच अगर इतनी होगी तो एसिडिक, 7 होगी तो न्यूट्रल, इस 7 से ज्यादा होगी तो बेसिक। पर हमें कैसे पता लगा पीएच कितनी है? हम कैसे डिटरमाइन करें पीएच को? तो pH determination करने के लिए आपके पास मेथड दे रखे हैं like pH paper, electrometric method and calorimetric method. चलिए वन बाय वन देखते हैं। सबसे पहला है पीएच पेपर। तो पीएच पेपर से आप क्या कर सकते हो, पीएच का पता लगा सकते हो, पावर ऑफ हाइड्रोजन का पता लगा सकते हो। Take one pH paper and dip it into the sample solution. देखिए सबसे पहले आपको क्या करना है, सैंपल का सॉल्यूशन लेना है। सैंपल सॉल्यूशन जिसका हमें पीएच पता करना है, पीएच पता करना है सॉल्यूशन का हमें। तो हमने क्या करा, एक पेपर लिया, ये रेड कलर से मैंने पेपर बताया, ये पेपर को हमने यहाँ इस सॉल्यूशन में डिप कर दिया। ये ओरियो का बिस्किट नहीं है, पीएच का पेपर है, ठीक है। तो पीएच के पेपर को हमने सैंपल के सॉल्यूशन में डिप कर दिया। उसके बाद जो उसमें कलर आया, मान लो यहाँ पर कलर आया कुछ इस तरह से, पीएच के पेपर में कलर आ जाता है, तो उस कलर को हम मिलाकर देख लेंगे एक स्टैंडर्ड से, और वहां पर हमें पता लग जाएगा कि वो एसिडिक है या बेसिक। जैसे आपको यहाँ पे कलर दे रखे हैं, इस तरह से कलर होते हैं, और हम कलर मिला के देख लेते हैं। अगर ये वाला कलर आ रहा है मतलब इसकी पीएच 3 हो जाती है। तो इस तरह से हमें पता लग जाता है। तो पीएच पेपर का सिंपल सा फंडा है। सबसे पहले आपने पीएच पेपर लेना है। सपोज यहाँ पे मैंने ये पीएच पेपर ले लिया, इस पीएच पेपर को मैंने सॉल्यूशन में डालना है। ये सॉल्यूशन जो मैंने बनाया इसका पीएच मुझे पता करना है। तो इस पीएच पेपर को मैं यहाँ पे डिप करूंगा। डिप करने के बाद इस पीएच पेपर में कुछ कलर आ जाएगा और वो कलर को मैं मैच करके देख लूंगा कि ये कलर कौन से नंबर पे आ रहा है। ठीक है, इस तरह से मैं मैच करूंगा। रेड कलर 0 पे आ रहा है मतलब ये हाईली एसिडिक है, तो हमें पता लग गया कि सॉल्यूशन कैसा है, हाईली एसिडिक है। तो सबसे पहला और इजी मेथड है pH paper. Now second is electrometric method.
और electrometric method में आपने क्या करना है, देखो सिंपल सा अरेंजमेंट है यहाँ पर, वो आप देख लीजिए। तो देखो नाम से पता लग रहा है इलेक्ट्रो, इलेक्ट्रो का मतलब होता है हमें यहाँ पे यूज लेना है इलेक्ट्रोड। तो हमने यहाँ पे दो इलेक्ट्रोड ले रखे हैं, एक है ग्लास इलेक्ट्रोड, दूसरा है रेफरेंस इलेक्ट्रोड। अब ये जो हमने इलेक्ट्रोड लिए हैं, यहाँ पर पहले से ही सॉल्यूशन होता है। जैसे सपोज करो यहाँ पर HCl है, हाइड्रोक्लोरिक एसिड है, H प्लस की कंसंट्रेशन अच्छी खासी है, ये एक एसिड है जो कि यहाँ पर पहले से है। तो अब होगा क्या, हमें इस सॉल्यूशन की एसिडिटी का पता लगाना है। देखो जैसे ये बीकर है, बीकर में यहाँ पर हमारा सैंपल सॉल्यूशन है और इस सॉल्यूशन का हमें पीएच का पता करना है कि इसकी पीएच क्या है, क्या ये एसिडिक नेचर का है, बेसिक नेचर का है, इसकी पीएच क्या है। तो हमने यहाँ पे क्या करा, दो तरह के इलेक्ट्रोड डिप करे हैं, एक है ग्लास इलेक्ट्रोड, एक है रेफरेंस इलेक्ट्रोड, और यहाँ पे ऑलरेडी सॉल्यूशन है। तो यहाँ पे क्या होगा, कंपैरिजन होगा। यहाँ पे जो सॉल्यूशन है उसका और सैंपल सॉल्यूशन का कंपैरिजन होगा पीएच का, और इस कंपैरिजन के बाद जो भी चेंज निकल कर आता है वो चेंज एम्पलीफाई होके पीएच इंडिकेटर की मदद से पीएच को इंडिकेट कर देता है। तो यहाँ पर हमें सिंपली पीएच इंडिकेटर की मदद से पीएच की इंडिकेशन मिल जाती है, हमें आइडिया लग जाता है कि हमारा सॉल्यूशन जो है किस नेचर का है। आपने यहाँ पे एक बात नोटिस करी होगी कि मैंने यहाँ पर थर्मो कंपनसेटर का यूज लिया है। ये थर्मो कंपनसेटर इसलिए मैंने यूज लिया है, पहले तो नाम से समझो, थर्मो कंपनसेटर, थर्मो का मतलब हीट या फिर आप बोल लो टेम्परेचर, और उसको कंपनसेट करने वाला, उसको एक जैसा मेंटेन करके रखने वाला। तो यहाँ पर हमने टेम्परेचर को मेंटेन क्यों किया पता है? टेम्परेचर को यहाँ पे हमने मेंटेन क्यों किया? क्योंकि अगर टेम्परेचर ज्यादा या कम हो जाता तो फिर हमारी जो रीडिंग आती है उसमें खराबी आ सकती है, रीडिंग भी ज्यादा कम हो सकती थी, तो हमें पता नहीं लगता कि ये सॉल्यूशन एग्जैक्ट कैसा है, हमें गलत रीडिंग आ जाती। तो यहाँ पर टेम्परेचर को मेंटेन रखना काफी जरूरी है ताकि रीडिंग जो है एग्जैक्ट आए, एक्यूरेट आए। तो यहाँ पे मैंने लिखा भी हुआ है, देखिए pH reading can be altered by change in temperature. जो पीएच रीडिंग है वो अल्टर्ड हो सकती थी, अल्टर का मतलब चेंज हो सकती थी, अगर टेम्परेचर में चेंज आता तो पीएच की रीडिंग चेंज हो सकती थी, इसलिए हमने यहाँ पर थर्मो कंपनसेटर लगाया हुआ है ताकि ऐसा ना हो।
ठीक है, क्लियर है आपको यहाँ तक? This is electrometric method. Now next is calorimetric method. देखो जो calorimetric method है वो भी आपके पीएच पेपर की तरह ही मेथड है। सबसे पहले आपने क्या करना है, वो सॉल्यूशन लेना है जिसका आपको पता लगाना है पीएच। जैसे सपोज ये वो सॉल्यूशन है जिसका हमें पीएच पता लगाना है कि इस सॉल्यूशन का पीएच क्या होगा। तो हमें यहाँ पे क्या करना है, हमें यहाँ पर वो पेपर डिप करना है जिसका नाम होता है calorimetric पेपर। तो यहाँ पर हमने वो पेपर को डिप कर दिया सॉल्यूशन में, और जैसे ही पेपर को हमने सॉल्यूशन में डिप किया, इस पेपर के ऊपर कुछ कलर आ जाता है और उस कलर को हम मैच कर लेते हैं कि स्केल में वो कलर कहाँ पर है, उस हिसाब से हम बता देते हैं कि ये एसिडिक है या बेसिक है। काफी सिंपल है, जैसे हमने इसमें करा था, जैसे हमने इसमें करा था पीएच पेपर वाले मेथड में, यहाँ पर हमने क्या करा था, पेपर लिया था, उसको सॉल्यूशन में डिप किया था और जो भी पेपर पे कलर आया था उसको मैच कर लिया था। सेम calorimetric में है, सैंपल लिया जिसका पीएच पता करना हो, पीएच हमें पता नहीं है, उसका पीएच पता करना हो, और इस सैंपल में हमने क्या करा, calorimetric पेपर डाल दिया इस तरह से, और जैसे ही हमने इस सॉल्यूशन में जिसका हमें पीएच पता करना है उसमें हमने पेपर डाला तो उस पेपर पे कलर आने लगा और उस कलर को हमने देखा कि ये कलर किसके लिए रेस्पॉन्सिबल है, क्या ये कलर एसिडिक की रेंज में आ रहा है, क्या ये कलर बेसिक की रेंज में आ रहा है, तो हमें पता लग जाएगा कि इस सॉल्यूशन की पीएच क्या है। तो इस तरह से आप सॉल्यूशन की पीएच का पता कर सकते हो with the help of three method, pH paper, electrometric and calorimetric method. और हमने उससे पहले देखा पीएच होती क्या है, pH scale क्या है, सोरेनसन pH scale क्या है, एसिड क्या होता है। ये आज का आपका बेसिक लेक्चर था। अब नेक्स्ट लेक्चर में हम स्टार्ट करने वाले हैं बफर सॉल्यूशन, जो कि काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। तो आई होप आपको लेक्चर क्लियर हुआ होगा। अगर आपको लेक्चर से रिलेटेड कोई भी डाउट है तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हैं। यहाँ पर आपको हमारी प्लेलिस्ट की लिंक दिख रही होगी और यहाँ पर आपको हमारे लोगो दिख रहा होगा चैनल का। तो सब्सक्राइब करें और प्लेलिस्ट को चेक करें और लेक्चर्स के लिए। Have a nice day, thank you.